ओम्नमोहगते बाशुदेवाय स्रीमद भागवत साप्तमस्कंद पंचमध्याय प्रल्लाद गुरु सिख्या छाड़ी विश्नुस्तु तिरे मन बढ़ी पितामर अंते सेनमरे एही चारित पंचमरे नारद वाचन असुर कुले पुरो हित सरवज्या सुक्र भ्रवु सुत मुनिंक पुत्र बेनी भाई सुन्ड मरक नमे दुई राजा चार्जय तंकु कले पुत्र मनंकु पढ़ाईले राजा मंदिरे बेनी भाई दत्य पुत्रंकु संगे लई सेशड जेशड निती राजा कुले सर्वपढ़ांती एक मिले तहंक मध्य प्रहल्लाद सकल सास्त्रे हेले सिध्धन गुरुंका मुखु बेले सुनी तक्षने चित्ते परिमानी चित्त निर्मले तहा जाने केवल मने नप्रमानी दिचार करे अंतर गते केरी पूके मित्र जगते एकोई आत्मा नरहरी समे सकल घटे पुरी एको थानुहे अप्रमन सकल आत्मा नरायन जेपाठ पढ़े बापदरे दुढे नधरे हृदयरे दिने का प्रहल आदा अनी कोडे वसाई इन रुपमनी अनिका लंकार देही सानन्दे पुत्र कुपुच्छाई हे पुत्र सुना बाक्यमर जेशड नित्ती राजान कर तुत्ता हा गुरु मुखु सुनू सुरुदुढ चित्ते नप्रमन। मुभले सुनी लई एहा कहतु साधु मनु जाहा जे राजा निती चित्ते धरे के वेहें सत्रो कुन डरे संग्रा मेरी पुजय कले सिराजा सुख भुंजे भले विज्ज्या पढ़िलू एत्ते काड़ भलकी मनु मते भलो पिता वचन पुत्र सुनी सिरे निवेशी बेनी पानी सानुदे वाक्य गद गद कहे भलक प्रहलाद प्रहलाद वाचन सुनभ तातो एक चीते जे साधु मने मरमते सुन कहाई तो ग्रते जे साधु बाक्य सास्त्रमते संसार पाप ग्रह प्राहे प्राणिंकुद बेग दिये देखाये ग्रुह अंभकुप आत्मानी पात महाताप एहाकु दुरे परिहर अरन्य कृष्ण आस्रेकर साधु मनई एहाचीते सत्यक हिले तो ग्रते नारदवाच्य सेराजा पुत्र वाक्य सुनी सत्रुर पक्य प्रायमनी उच्चे हसिला अतीरेक बोलोई पुत्र अभीवेक एपरी पर बुद्धी वले नस्ट होनती सर्व काले एहार बुद्धी के हरिला मोहर सत्रु कुह जिला कुलो बालक तले थोई बोले सेवक मुख चाही गुरु भुबने नेई दिय एक था गुरु आगे कह एमोर बालक रमन रिपु विशय किमपा छर्न एहार मन विश्नु पक्खे जयमनते नगटे प्रतके राजारो आज्यां भुत भुत्यो पाई बालक गुरु घरे नेई ब्राम्भन गस्ठी मधि देला राजा वचन जनाईला ता सुनी विप्रव दबेगे बोलनती प्रहलाद आगे साधु वचन बाक्यमते कहंती हस्त धरी हस्ते हेवस्च प्रहलाद सुन सर्वदाहे उतकल्यान आम्भंको लगई संसय मिध्यान कही सत्य कह बालक बुध्धी तो न देखी अधुत प्राय उपलखी तोहर बुध्धी के हरिला सत्रु भजने सिख्या देला किवाई सोहाव तोहर आम्भंको लगे अगो चर कह कह के तो ते देला दिख्या आम्भेश्रवने करू हिच्छा प्रहला दोवाचन जाहर माया बले जन सोपर बुध्धी करे भिनन जाहर नहीं परापर ताहकु मुर नमस्कार जाहर आज्या परमाने प्राणिनी स्तरे भव बने से सर्व आत्मा जोगे स्वार ताहर नहीं परापर जाहकु हरी करे दया ताहर जाय भेदमाया अज्यान बले सर्व जन्तु भजन्ती परापर हेतु ब्रह्म्हादी देवहिं सरवे बिमुग्धा हंती जारवावे सिमरा मना भिर्नकला परा परा नकहीला जेसने अयस कंत गुने लवह भ्रमाई आकर्शने मोहरा मती सेहिमते भ्रमाई विश्नूर आयते नारद वाचन गुरुमको कही भचन प्रलहाद होई लामोन बालक बानी सुनी करने कोप वसिला गुरुमने समीपे थिले राजालक गुरुही राजार सेवक कोपे कमपिले भाक्य सुनी तक्षने घरु बेत आनी अंभर कुले दुराचार निष्चे जन्मिला कुलांगर दुर्वुध्धी पण एबालक एहा कु प्रोधन रख चंदन बने कंटा ब्रुख्य जन्मिला देखाए प्रतक्य कंट का ब्रुख्य जेवे मारी चंदन बना जत्न करी तेवे निर्भय भोग करी कंटा ब्रुख्य को नित्ते डरी चंदन बन दत्य गण विष्णुजे कुठार समान कुठार बेंट एहु हई एथिले आम्भवल नही यमंते कराईले भये तरकिले विविधाउ पाए पुनी आश्वाश तकु करी गुरु पढांती हस्त धरी जे धर्म अर्थ काम फळे से विध्या पढाईले बले के बला मुख्य नही तही यमंते बला के पढाई मातांको आगे नही देले से तकु अलंक तकले राजा समिपे देले नही ता देखी राज्य राजा तो सही चरन तले पुत्र देखी स्निह लतके पुरे आखी आनंदे गात्रे हस्त देई स्निहरे कुलरे बसाई पुत्र सुभावे पृति करी कल्यान करे कुले धरी प्रशन्न बद निया नही शाधिरे पुत्र को बोलाई यन्यकसिपु बाचन हे पुत्र सुना मोवचान गुरुभु बने ते दीन तुझे पढ़िलु बाळभावे मुरस मुखे कह एवे उत्तम विद्या पुत्र काह मोमने नराहु संदेह प्रलाद वाचन शुनहे तात मन देई जे विद्या उत्तम मनाई कुरुष्णरा स्रवान किर्तान स्मरान चरान सेवान करिव तंक पुजास्ताव चरनी दासा पने थीव सक्ष्ण भावरे निवदिन करिव आत्म निवे दान सर्व संपदा समर्पीव मुशाष्ट्र कहे ते भाव एहामु उत्तम मनाई कहिली तोर आगे मुहि एनव लख्याने भजा एनव लख्याने भकती जेनर गविन्दे करंती उत्तम विद्या बोलिताहा जेने न लगे विष्णु मायान इमंता पुत्र मुख सुनी कोपे उठिला सिरजुनी अरुन बेनी चक्षु सुरे प्रचंड कम्पीत धरे गुरु पुत्रर मुख चाहि बोलई कोपा हर होई तु ब्रम्ह बंधु गुरु सुत एततो हरवी परिता मुरवी पख्यस्तुति जेते एहा सिखाईलु के मन्ते असार विद्या सिखाईलु तु तव ज्यामते कहलु असाधुल कए संसारे अचंती कईतब बिभाहरे ताहंक दोस तांकु मारे रोगजे सने कले बरे जे प्राणी ब्रम्ह हत्या करे सेख्या रोगी जनमान्तारे जेनित्य मद्या पान करे विकट दन्त ताव धरे सुवर्न हरी थाई जेवे कुनखी होई जन्मलावे गुरुका मिनी जेवे रते धवला होई मुखा हस्ते एमंते असुर वचने कहंती गुरुं कनन्दने गुरु भुत्र वाचन महर सिख्याए नुहाई आनवा पढ़ाई वकाई तुम्भ पुत्र राये सोभाव जानितु चिन्त परावव नारद वाचन एमंते गुरु वाक्य सुनी संसय चित्ते रुप महनी पुत्र कु चाही कोप भरे बोलाई गरु तम भरे इविध्या गुरु वाक्य नोहे कियावातर मनमोहे प्रहलाद वाचन सुन हे त्रोयलक्य इस्वर मतिर गती चक्रधर जे प्राणी गुरुह बास करे तामती कृष्ण नसु मरे गुरु वचन की करिभ जाहर जे मंत सो भाव असाध्य इंद्रे अंक बले गुरुहस्त पले रसा तले कुल विभारे बसा हुई चर्वित चर्वण करोई ताहंक मती कृष्ण ठावे केवे हे नोहे भक्ती भावे जे प्राणी दुरा सय पने अनर्थ अर्थ प्राय मने शे काही कृष्ण कुपाईव जे ब्रम्भा संकरे दुर लभ जाहर मती अर्थ अध्याई से शे प्राणी लभी वता काही अंध कु अंध जेन्हे वहे से इसा तंत्रे भ्रमे महे एमंत प्राणी को सो भाव केमंते कृष्ण कु लभीव कृष्ण चरण पद्मदुई एगेनी लभी न पारई जाहर चरण र अर्थ स्मरणी खंडई अनर्थ विश्णुभा कत पाद धुली उदक संगे सिरे बली तही जेश्णान न करई हरिंकी लभी वसे काही एमंत कही दत्या बला अंतरे मो नरहिला सुनी असुर को पानले कुलरो पकाईला तले रसे अरुना चक्छु कला असुर गणे अज्ञादेला सुनहे नई रुत गण मरो पुत्र रदुष्ट पन मरो नर्जी लभे भारे एहा को राज्या कर दुरे मरो अनुजा नास करी जे विश्णु महर बाईरी तहर पक्छा एधायला निजा सुरुदा उपेखिला विश्णुर अदास भाव वहे के प्रण थाव एहाश हे विश्णुर अस्रे महर निश्चे करिव अपकार एपंचवर सरसुत पिता मतार भगत पिता सुरुदा पुत्रंकर दुस्त्यक्याई सास्त्र विभार दुस्त्यत जय सास्त्र वेभार परर पुत्र होई जेवे आपना हित अनुभावे ताहको जानी निजसुत रगको असदे जमन्त आपना तहुं जात होई परर हिते जेवे थाई व्याधिर प्राय जन्मतर सेमले आत्मार निस्तर जेहित करे पर होई तात हुं आर बंधु नहीं अहित करे बंधु जेवे ताहको लेखी सत्रु हावे जे अंगे सर्प घात करे सेयंग दोसे प्राणी मरे सेयंग छेदी पकाईले देहे जिवन रहे भले देहरू ब्याधि जन्म होई आत्मा सहिते संहार रही अरण्यो आओ सधियानी रोग संकटो तरे प्राणी परा परा जे वीचार केरुपु के अपला पनरो सुहुदा होई सत्रु पने जे पाप चिन्ते अनुख्यानी नाना उपाये ताकु मारी सेमरे सुखे प्राण धरी जोगिंक जोग साध्यकाले दुष्ट इंद्रिया जेवे बले ताहाकु जेवे करे साध्य तेवे लभई प्रम्हपद एमित्र वेश धारी पर एहाकु देगे बध करो भजन सय नवासने उपाय कर तामरने एमन्ते राजा अज्यापाई असुरे अस्त्र घेनी धाई बालको नसमने चिन्ती सुलां तरीखे भूलांती शुतिक नादिसे दंत पंती कोराल वदने चाहंती तम्बार वर्न प्राय दढ़ी सिरे कपिल जटी वेढ़ी नाचंती भई रव नदे रडंती खिली खिला नदे सुला उलाई महाघुरे पिटिले वाला कवपरे ता देखी असुर कुमर मने चिन्तिला चक्रधर गविंद पादे चित्त देई बोलोई असुरं कुचाहि तुम्भर देहे जेवे हारी आत्मा सो रुपे छंती पूरी सकल सास्त्रे हरी जेवे घटे चंती आत्मा भावे एक था सत्य जेवे हाई सस्त्रन काटु मोर देही सुनिय असुर कुपभरे अनिक सस्त्र प्रहादीले प्रहला दर देहे वाजी सकल सस्त्रे गले भाजी अपुन्य बंत प्राणी देहे जेन्हे सुकृत फळनोहे अध्भुता कर्म तार देखी तक्ष्यने आसन उपेखी भितरे पसिला सर भयरे कमपे थर हर मंत्री संगते विचारीला बालक मरण चिन्तिला अई राबत अधिनागे ताहंकु अणाईला बेगे बोलही दंताग हात कर ज्यमंते मराई कुमर सुनिया नेक हस्तितुले बालक समीपे मिलीले हस्तिनकी चाही धत्यवळा अंतरे कृष्ण सुमरीला महाक्रोलधरे गजबरे निस्ठुर दंतर ग्रहरे निर्गाते करंते प्रहार शकल दंत हेलाचुर भयवाद भयवाजिले हस्तिवल देखिया सुर कोपानल तक्षक आदी अस्टनागे थिले जे अंतरिख्यमारगे ताहंको राइन रुपवर निस्ठुरे बला युत्तहर एकुलैंगार मकुमर एहार प्राण बेगेहर नागंको देखि प्रहलाद चिते चिन्तिला कृष्णपाद तक्षने कोपे नाग बले बालक सरीरे दंसिहिले मुखरु दंत जडी गला नागंको फणा बथाईला नागे पड़ाई गले बेगे जीवन भय दस दीगे पुनिसे कृत्या होम कला पर्वत सिखु कच्याडिला संबर हस्ते माया कला केवेहें प्राण नात्तान गला बंधन करी हस्त पाद मेडिला अगाध समुद्र गरण देला जड़ पाने के तेहें दिन अभो जने हीमप बन अग्नी जले पर्वते चापी कोपा नले नान प्रकारे कस्ट देला केवेहें बढ़क नमला सुभावे पाप तार नाहीं दन्डवा धिवता कुकाहीं केवेहें मारी नपारीला चिन्तासा गरे निमजीला जाग्रत सुपन प्राए होई केवेहें सांधी नभजाई देख़ए बाड़क विशाए के तेन चिन्तिली उपाए सत्रुर प्राए पछे थांते केवेहें नतर रई चिते कसन देली जेते मुहीं किछी ए हार हेला नाहीं सुना से फर प्राए रहे कियाउ करी दियु पाए महानु भव एकुमार मनबा चने अगचर निर्भए एते दुखा सहे एनु मचिते महाभवे एहार तुले बादकले प्राणमु नपाई विभले एमंते भाली मनदुखे दंडेर हिला अधो मुखे साधुवी सए द्रोह कले केवा संसारे थिव भले गुरुकु मरे ताहा सुनी असुर मुखा चाही भणी सुना हे नुपा चुडा मनी तपेतु त्रिभुबन जीनी आत्मर सुखे भग करु जन्हे अचल महा मेरु तोहर रिपुए संसारे नदेखी संसार विभारे ए बालकु मर तोहर एहा कु किम्पा तोर डर बालक गुन दसना ही संसय करो किम्पा तोहे जेवे संसय तोर मने कही भाशुन साबधाने एहा कु बरुन रपासे बंधन करतो विश्वासे निकटे रखत वायते भयहा जिवा परिजन्ते बालुत दसा एचाडीले सुगुध्धी प्रकासिव भले ब्रम्हार पुरु आम्भतात तोपासे नवासे जाबहत तावत थाउ एही मते संसय नकरुत चीते गुरु पुत्रंक वाक्य सुनी संत से कहे नुपमनी सुनहे गुरुं ककुमार एवे मोहर बोलकर गुरुहस्था श्रम धर्म जेते से राज धर्म निती जुगते त्रिवर्ग धर्म अर्थका में जे मनते पढ़े अनुक्रह में ए मनते राजार वचने प्रहला दकु बेनी जने अनिक जक्ने पढ़ाईले असुर कुमार अंकतुले गुरुं का मुखु जेते सुने अंतरे साधुता नमुने गुरुहस्ता धर्म रव्यव्यस्था आक्मार निपात एक था एधर में मही हंती जन एणे की मर प्रयो जन एमनते करई विचार एवेह सुनन रुपवर पढ़ाई पाड़ कंक मेले गुरुचे गुरुह करमे गले स्रेप्रहलाद अत्ताहाचाही बोले बाळक मध्य थाई शुन हे असोरकुमरे जेविद्या संसार उधरे मंचे मानव देहबही आत्मज्ञान अटी जारनाही तार जीवन अकारण एवेह सावधाने सुनन कहही दास चगन्नाथ साप्तमस कंदे भागवत इपिता पुत्रंक संबाद सुननते नलागे प्रमाद इति श्रीमत भागवत्य महापुराणि परमहंस्यासहितायं थप्तमस कंदे प्रलाद चरितं पंचमुध्याया हरियों तस्षत